भालू की मदद। एक बार बड़े बड़े पहाड़ों से घिरे सुंदर पेड़ों से एक घना जंगल था। जंगल के शांतिपूर्ण वातावरण में कई जानवर थे। एक बार एक भालू भोजन के लिए जंगल में घूम रहा था। फिर वह एक पेड़ के नीचे वो जाल में फंस गया और कहने लगा,
हे भगवान, मैं इस जाल में कैसे फंस गया? कृपया कोई मेरी मदद करे।
भालू ने मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर दिया। उसकी आवाज़ सुनकर एक हिरण वहाँ आया। फिर भालू ने हिरण को बताया,
अरे हिरण, कृपया मेरी मदद करो।
नहीं, मैं नहीं कर सकता हूँ। अगर मैं आपकी मदद करूँ तो आप इस जाल से निकलने के बाद मुझे नुकसान पहुंचाएँगे।
तुम्हें मुझसे कोई नुकसान नहीं होगा। कृपया मुझ पर भरोसा रखो।
मुझे विश्वास है कि तुम अपनी बात पर नहीं रहोगे। फिर वह हिरण डर के मारे वहाँ से चला गया।
हे भगवान, यह हिरण यहाँ से डर के मारे चला गया। अब कौन मेरी मदद करेगा?
फिर भालू मदद के लिए फिर से चिल्लाने लगा। बाद में एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाते हुए एक बंदर ने भालू को देखा और जब भालू ने भी बंदर को देखा तो भालू ने उसे कहा,
बंदर, कृपया मेरी सहायता करो।
अरे नहीं, इससे बाहर निकलने के बाद आप मुझे खा जाओगे।
मुझ पर भरोसा करो बंदर, मैं तुमको नहीं खाऊँगा।
ठीक है, मैं तुम्हें बचाऊँगा।
फिर बंदर ने अपने दांतों से जाल को टुकड़ों में फाड़ दिया और भालू को बचा लिया। फिर भालू बाहर आ गया और उसने कहा,
मुझे बचाने के लिए धन्यवाद मेरे दोस्त। तुम मेरे साथ मेरे घर चलो, मैं तुम्हें अपने माता-पिता का परिचय दूँगा। वे तुम्हारे लिए बहुत खुश महसूस करेंगे।
ठीक है दोस्त, चलो चलते हैं।
दोनों भालू के घर की ओर चलने लगे। रास्ते में एक बाघ ने उन्हें देखा और बंदर ने भागने की कोशिश की। तब भालू ने कहा,
अरे बाघ, यहाँ से चले जाओ। यह बंदर अच्छा है, इस बंदर को मत खाओ।
तब बाघ ने कहा, रास्ते से हट जाओ, नहीं तो मैं तुम्हें खा जाऊँगा।
जो चाहे वो कर लो, मैं बंदर को बचाऊँगा।
तुम बंदर को बचाने की कोशिश क्यों कर रहे हो?
पहले जब मैं एक समस्या में था, हालाँकि किसी ने मुझे नहीं बचाया, इस बंदर ने मुझे बचाया।
ठीक है फिर, मैं देखूँगा कि तुम अब मुझसे कैसे बच पाओगे।
बाद में बाघ ने भालू को मारना शुरू कर दिया। भालू ने भी बाघ को वापस मारा। कुछ हद तक वे दोनों झगड़ने लगे। कुछ समय बाद बाघ रुक गया और उसने कहा, जैसा कि ये भालू बंदर के साथ है, मैं बंदर को नहीं खा सकता हूँ। मैं बाद में आऊँगा। ऐसा सोचकर बाघ वहाँ से चला गया। तब बंदर ने कहा,
मुझे उस बाघ से बचाने के लिए धन्यवाद।
यह ठीक है, तुमने भी मुझे उस जाल से बचाया था।
ऐसी बातें करते हुए वो दोनों खुशी खुशी अपने रास्ते चले गए। तो कैसी लगी आपको ये कहानी? इस कहानी का नैतिक है, अगर आप किसी को एक समस्या से बचाते हैं तो आपको भी समस्या में उनकी मदद करनी चाहिए। आपको इस कहानी का जो भी पहलू पसंद आया हो, वो नीचे कमेंट करना ना भूले। धन्यवाद। गर्व से भरा शेर। एक बार बड़े बड़े पहाड़ थे। उन पहाड़ों के बीच में एक घना और डरावना जंगल था। उस जंगल में बहुत सारे जानवर खुशी खुशी रहते थे। उसी जंगल में एक शेर और बाघ रहते थे, जिनका बाकी जानवरों से कोई नाता नहीं था और वह बहुत अच्छे दोस्त भी थे। शेर को अपनी ताकत पर बहुत गर्व महसूस होता था। हालाँकि शेर अक्सर बाघ को डांट लगाया करता था, लेकिन बाघ शेर के शब्दों पर विचार नहीं करता था, क्योंकि बाघ झगड़ा नहीं करना चाहता था। जैसे ही बाघ शेर को अपना सबसे अच्छा दोस्त मानता था, बाघ अपने खाने को हमेशा शेर के साथ शेयर करता था। एक दिन शेर और बाघ जंगल में घूमने गए। कुछ देर बाद बाघ को प्यास लगी और वह पानी पीने के लिए पास के तालाब के पास गया। तब शेर ने अपने दिल में महसूस किया।
आज मुझे अपनी ताकत दिखानी है और अपनी बड़ाई करनी है। मुझे यह साबित करना होगा कि मैं तेरे से ज़्यादा मज़बूत हूँ।
ऐसा सोचते हुए शेर ने सोचा कि अब वह क्या कर सकता है। बाघ पानी पी के वापस आ गया। फिर शेर ने कहा,
मित्र, देखो, मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। आज हम एक प्रतियोगी रखते हैं और तुम इसे स्वीकार कर लो।
नहीं दोस्त, मैं स्वीकार करता हूं कि तुम मुझसे ज़्यादा ताकतवर हो। क्या तुम मुझ पर दया कर रहे हो? तुम क्यों नहीं स्वीकार करते जो मैं तुमसे कह रहा हूं? क्या तुम नहीं जानते हो मैं कौन हूं? मैं इस जंगल का राजा हूं। मैं मेरे दोस्त को नहीं रोक रहा हूं और मैं स्वीकार कर रहा हूं कि तुम मुझसे अधिक मज़बूत हो। नहीं दोस्त, तुम्हें यह प्रतियोगिता स्वीकार करनी चाहिए। तुम्हें पता होना चाहिए कि मैं कितना मज़बूत हूं।
शेर के शब्दों को सुनने के बाद बाघ ने प्रतियोगिता को स्वीकार कर लिया। फिर शेर पेड़ों के बड़े लॉग को देखते हुए उसने कहा,
पेड़ों के उन लागों के बीच जो सबसे बड़ा लाग तुम उठा सकते हो, उसे उठाओ, जिसे हम अपनी ताकत का पता लगा सकते हैं।
फिर बाघ वहाँ गया और एक लॉग को उठाया, जिसे वह उठा सकता था। तब शेर को लगा,
मुझे बड़ा लाग उठाना है और अपनी शक्ति साबित करनी है।
गर्व के साथ शेर ने लॉग को उठाने की कोशिश की, जो कि बाघ के द्वारा उठाए गए लॉग से बड़ा था। शेर उठाने में असमर्थ रहा और उसने उस बड़े लॉग को नीचे रखा। फिर से शेर ने लॉग को उठाने की कोशिश की और लॉग को थोड़ा सा उठाया और फिर से नीचे रख दिया। बाघ ये सब देख रहा था। तब शेर को लगा,
किसी भी तरह मुझे इससे लंबा लाग उठाना होगा, नहीं तो मैं अपनी गरिमा खो दूँगा।
इसी तरह एक गहरी सांस लेते हुए शेर फिर से बड़े लॉग को उठाने की कोशिश करने लगा। लॉग इतना भारी था कि लॉग शेर के हाथ से फिसलकर शेर के पैर पर गिर गया। फिर रोते हुए शेर ने कहा,
मुझे बचा लो मेरे दोस्त, मुझे बचाओ।
तब बाघ शेर के पास गया, लॉग को नीचे रखा और शेर का इलाज करने लगा। तो आपने ये कहानी सुनी? कैसे लगी आपको ये कहानी? इस कहानी का नैतिक पतन उन लोगों के लिए निश्चित है जिनके पास गर्व होता है। आपको इस कहानी का जो भी पहलू पसंद आया हो वो नीचे कमेंट करना ना भूले। धन्यवाद। एक अच्छा भालू।
एक बार पेड़ों से भरे घने जंगल में एक खरगोश और उसका दोस्त भालू रहता था। उनके भोजन को समान रूप से साझा करके खाते थे और बिना किसी विवाद के खुशी से रहते थे। हालाँकि भालू देखने में बहुत क्रूर लग रहा था, पर वास्तव में वो बहुत अच्छा था। वही खरगोश देखने में तो बहुत खूबसूरत था, पर दिल का काफ़ी स्वार्थी था। हर दिन की तरह खरगोश और भालू भोजन के लिए जंगल में टहल रहे थे। खरगोश को प्यास लगी और तालाब के पास पानी पीने के लिए चला गया। ये तालाब तो बहुत साफ़ था। खरगोश ने तालाब में अपनी परछाई देखी। इससे पहले उसने अपनी परछाई कभी नहीं देखी थी और यहाँ देख उसे बहुत मुग्ध महसूस कर रहा था। उस दिन से खरगोश भालू के बदसूरत रूप और काले रंग के शरीर के कारण उससे नफरत करने लगा। खरगोश ने भालू को दूर रखना शुरू कर दिया और भालू के साथ भोजन भी नहीं शेयर करता था। हालाँकि खरगोश के इस व्यवहार के बाद भी भालू शांत और बिना किसी विवाद के रहते थे। एक दिन जानबूझकर खरगोश ने निम्नलिखित शब्दों के साथ भालू के साथ विवाद किया।
आज से मेरे साथ मत आना। तुम अपने रास्ते जाओ और मैं अपने रास्ते जाऊँगा।
क्या हुआ मेरे दोस्त? तुमने ऐसा क्यों कहा? मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता।
मुझे ये कहते हुए बुरा लग रहा है कि तुम मेरे दोस्त हो। मुझसे दूर चले जाओ।
खरगोश के उन शब्दों से भालू गुस्से में वहाँ से चुपचाप चला गया। उस दिन से भालू ने खरगोश को दूर से ही खरगोश पे नज़र रखनी शुरू कर दी, ताकि उस पर कोई समस्या न आए।
मुझे बहुत अफसोस है मेरे दोस्त, यद्यपि तुम मुझसे मिलना पसंद नहीं करते, लेकिन तुम्हारी सुरक्षा के लिए यहाँ सूचना देने आया हूँ। भोजन के लिए उस तरफ़ मत जाओ, क्योंकि एक शिकारी जानवरों को पकड़ने के लिए उसने वहाँ जाल बिछा रखा है।
सुबह सुबह मैंने तुम्हारा बदसूरत चेहरा देखा है। अब मुझे पूरा दिन तकलीफों से झेलना पड़ेगा। सामने मत आओ, मेरे बाहर जाने का समय है।
इस तरह खरगोश ने भालू से बेरुखी के साथ बात की और भोजन के लिए शेरों की जगह की ओर जाने लगा। कुछ समय के बाद जैसे कि भालू ने कहा, शिकारी द्वारा रखे गए जाल में खरगोश फंस गया।
ओह my God, अब मैं कैसे बच सकता हूँ? हालाँकि मेरे दोस्त ने मुझे सुझाव दिया, मैंने उसे नहीं सुना और यहाँ आ गया। अब मैं इस जाल में फंस गया। यहाँ मुझे बचाने वाला कोई नहीं है।
इसी तरह खरगोश रोने लगा। जैसा कि भालू जानता था कि खरगोश जाल में फंस सकता है और घातक रूप का सामना कर सकता है। भालू खरगोश की जान बचाने के लिए खरगोश के पीछे चला गया था। खरगोश को जाल में फंस देख के वह अपने दांतों से उस जाल को फाड़ने लगा और उसने अपने दोस्त को बचा लिया।
मुझे माफ़ कर दो दोस्त, अब तक मैं तुम्हारे बदसूरत रूप से नफरत करता था, लेकिन मुझे अब तुम्हारे अच्छे चरित्र का एहसास हुआ है।
इससे खरगोश को लगा कि यह प्रकृति की चिंता है। फिर भालू ने कहा,
मेरे दोस्त, चिंता मत करो, तुम हमेशा मेरे दोस्त हो।
इसके बाद वो दोनों वहाँ से खुशी खुशी चले गए। आपको ये कहानी कैसे लगी? इस कहानी का नैतिक ये है कि आपको सीखना चाहिए, सुंदरता के बजाय चरित्र की सराहना करें। नीचे आपको इस कहानी का जो भी पहलू पसंद आया हो वो नीचे कमेंट करना ना भूले।